दोस्तो बाइबल के बारे में तो हम सब जानते ही है जो इसाईयों का पवित्र धर्मगरंत माना जाता है लेकिन क्या आप जानते है कि दुनिया में ऐसे भी किताब है जिसे शैतानों की किताब कहा जाता है जी हाँ दोस्तो शैतानों की किताब आपने सही सुना है इस किताब का नाम है कॉडेक्स गीगास जिसे डेविल्स बाइबल भी कहा जाता है तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इस किताब को लिखने के पीछे की कहानी और साथ ही हम जानेंगे इस किताब से लूट लिया था इस लूट में शुडिश लोगों को काफी खजाना मिला लेकिन इन सब के बीच उन्हें मिली एक बहुत बड़ी रहसे में शैतानी किताब जिसका नाम रखा गया कॉडेक्स गीगास का मतलब होता है जायंट बुक ये किताब इतनी बड़ी है कि इसे उठाने के लिए कम से कम दो लोगों की जरूरत पड़ती है ये किताब 36 इंच लंबी 120 इंच चोड़ी और 8 इंच मोटी है इसका वजन 75 किलो के आसपास बताया जाता है इस किताब में कुल 310 पन्ने है और सारे पन्ने अनिमल स्किन से बने हुए है ऐसा माना जाता है इस किताब को ब रहस्य में ही शैतानी किताब मानी जाती है क्योंकि इसे किसी डिवाइन पावर ने नहीं बलकि एक शैतानी पावर की इंस्पिरेशन के जरिये लिखा गया है कहा जाता है इस किताब को सिर्फ एक रात में लिखा गया है जितनी रहस्य में ये किताब है उतनी ही रहस्य में इस किताब को लिखने की पीछे की कहानी बताई जाती है तो कहानी कुछ इस तरह है 13 सेंचुरी में एक हर्मन नाम के सन्यासी ने मट की नियमों को तोड़ दिया था इस बात की खबर वहां के राजा तक पहुँच गई और सन्यासी को मौत की सजा सुनाई गई इस सजा से बचने के लिए सन्यासी ने राजा के सामने एक डील रखी कि वो एक ऐसी किताब लिखेगा जो पूरी मानव जाती के लिए एक बहुत ही अच्छE किताब होगी जिसमें सारी दुनिया का ग्यान शामिल होगा राजा ने उस सन्यासी की बात मान ली लेकिन राजा ने सन्यासी के सामने शर्त रखी कि अगर वो किताब एक रात में लिख देता है तो उसकी सजा माफ कर दी जाएगी सन्यासी ने राजा की शर्त मान ली और किताब को लिखना शुरू किया लेकिन आधी रात बीट जाने पर वो समझ गया कि एक रात में वो अकेले पूरी किताब को नहीं लिख सकता है तब उस सन्यासी ने एक खास तरह की पूजा करके शैतान को बुलाया और शैतान से मदद मांगी सन्यासी ने शैतान से अपनी आत्मा को सौब देने के बदले एक ऐसी अनोकी किताब लिखने की डील की जिसे पहले कभी न लिखा गया हो शैतान ने सन्यासी की बात मान ली और सन्यासी की आत्मा के बदले शैतान ने रात भर में ही पूरी किताब लिख डाली सुबह होते ही सन्यासी ने वो किताब राजा को दे दी जब उस किताब को पढ़ने की कोशिश की गई तब सब हैरान रहे गए क्योंकि इस किताब के पहले ही पेच पर शैतान की एक बड़ी सी तस्वीर बनी हुई थी जो बहुत ही अजीब लग रही थी जैसे ही इस किताब को खोला गया तो बहुत से लोगों ने अपना दिमागी संतुलन खो दिया इस घटना के बाद से ये किताब जिसके भी पास जाती थी वो इनसान अपना दिमागी संतुलन खोने लगता था इस किताब को नश्ट करने की भी कोशिश की गई लेकिन कोई इसे नश्ट करने में कामियाब नहीं हो पाया Devil's Bible शैतान की पूजा करने के लिए प्रेरित करती है और लोगों को शैतान के रास्ते पर ले जाने के इरादे से लिखी गई थी इस किताब का जादतर पाठ शैतान की पूजा, शैतान को बुलाने के तरीके और शैतानों के रिचुल्स से भरा पड़ा है कुछ लोगों का ये भी कहना था कि उन्हें इस किताब में से शक्त बाहर निकल कर जलते हुए दिखाई देते थे इस किताब पर रिसर्च करने वालों का कहना है कि ऐसी किताब जो कि चमड़े के पन्नों पर लिखी गई हो एक ही इनसान को लिखने में 30 साल तक का वक्त लग जाएगा क्योंकि ये किताब इतनी बड़ी है और उनमें बनाए गई पिच्चर्स जो कि बहुत ही बारिकी का काम है लेकिन इस किताब को लिखने में इस्तमाल होने वाले इंक और इस किताब में लिखी हुई हैंड़ाइटिंग में बिलकुल भी फरक नहीं है जिससे ये समझ में आता है कि ये किताब एक ही दिन में लिखी गई है जो किसी इनसान के बस की बात तो बिलकुल भी नहीं है इसलिए इस किताब को दुनिया की सबसे खतरनाक और हॉंटेट बुक भी माना जाता है फिलाल ये किताब स्विडन के एक लाइबरेरी में सुरक्षित रखी हुई है इस किताब को लिखने के पीछे की वज़ा आज भी एक अनसुलजा रहस्य है कोडेक्स गिगाज आखिर एक रात में कैसे लिखी गई है ये अब तक के सबसे बड़े रहस्यों में से एक बनी हुई है दोस्तों आपको क्या लगता है क्यों लिखी गई होगी ये किताब आखिर क्या मकसद रहा होगा ऐसा करने के पीछे अपनी राय कमेंट में जरूर दे और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर करे और आगे ऐसे ही मिस्टीरियस वीडियो देखने के लिए हमारे चानल मिस्टिक वर्ल्ड को प्लीज सब्स्राइब करे